नमस्कार, आज की जो कहानी है सिल्वर वेडिंग, इस कहानी में पाश्चात्य संस्कृति के प्रभाव को दर्शाया गया है। यानी वेस्टर्न कल्चर जो है उसके प्रभाव को यहाँ दिखाया गया है। लेखक यह बताना चाहता है कि हम अपनी भारत की संस्कृति को आजकल दकियानुसी मान करके छोड़ना चाहते हैं। हम लोग अपनी रिश्तेदारी, परंपरा, हमारा खान पान, वेशभूषा, त्यौहार आदि सभी को भूलना चाहते हैं। उसके स्थान पर सिल्वर वेडिंग, केक काटना, जीन्स टॉप पहनना आदि को fashion मान चुके हैं। यशोधर बाबू जो हैं इस कहानी के मुख्य पात्र हैं जो इन सब का विरोध करते हैं, परंतु उनकी पत्नी और बच्चे जो हैं वो पाश्चात्य परंपरा से प्रभावित हैं, यानी कि वेस्टर्न कल्चर को अपनाना चाहते हैं और भारतीय संस्कृति को छोड़ना चाहते हैं। और यही कारण है कि दोनों पीढ़ियों के बीच में जनरेशन गैप स्पष्ट इस कहानी में हम देख सकते हैं। जनरेशन गैप यहाँ पर क्या है कि पिता जो हैं वो प्राचीन संस्कृति को अपनाना चाहते हैं और पुत्र जो हैं वो उसका विरोध करते हैं। और रिजल्ट क्या होता है कि घर में संघर्ष पैदा होता है। यशोधर बाबू सबसे कन्नी काटते हुए नजर आते हैं और यह सब जो है इस कहानी में केवल चित्रात्मक रूप में दिखाया गया है, यानी इसमें चित्रण किया गया है उस कहानी का। स्पष्ट रूप से यह कहानी कोई भी संदेश नहीं देती है। यानी कि कहानी की मूल संवेदना क्या है कि नई और पुरानी जो पीढ़ी है उसके जो लोग हैं उनके बीच में क्या गैप है, क्या अंतराल है, इसी को यह कहानी दिखाती है। पुरानी पीढ़ी को अपनी जीवन शैली का मोह है, उन्हें परिवार, समाज, होली, रामलीला, रिश्तेदारी निभाना यह सब अच्छा लगता है। उन्हें बड़ों का सम्मान, आत्मीयता आदि गुण अच्छे लगते हैं और साथ ही वह सादगी से भी रहना चाहते हैं। लेकिन नई पीढ़ी इन सब से अलग होकर के एक अलग दिशा में जाना चाहती है, उन्नति करना चाहती है। और उन्नति यानी प्रगति जो है उसके रास्ते में रिश्तेदारी को वह बाधा मानते हैं। नए लोग जो हैं रिश्तेदारी को बाधा मानते हैं और आर्थिक प्रगति को काम की चीज़ मानते हैं, यानी कि जिनके पास धन है वही आगे हैं, नए लोग यह सोचते हैं। और पुरानी बातें नए बच्चों को दकियानुसी लगती हैं, यानी कि दकियानुसी यानी बिल्कुल पुराने सड़े गले विचार जो होते हैं वह सोचते हैं कि ये विचार उस तरह के हैं।
यहाँ तक कि नई पीढ़ी पुरानी पीढ़ी को ज़बरदस्ती अपने अनुसार ढलते हुए देखना चाहती है। सिल्वर वेडिंग में दो पीढ़ियों का यही संघर्ष दिखलाया गया है। अगर आपको मैं जो कहानी समझा रही हूँ, इसमें मैं अभी कहानी नहीं बता रही हूँ, सिर्फ मैं आपको इसका मूल संवेदना समझा रही हूँ कि इसका मूल क्या है कहानी का। अगर आपको इस कहानी से संबंधित कोई प्रश्न है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताइए। अब बात ये आती है कि कहानी जो है वर्तमान जीवन धारा का चित्रण करती है। केवल यह एक चित्रण है कि अभी जो जीवन चल रहा है लोगों का, उसका एक चित्रण है। इस कहानी में कोई संदेश नहीं दिया गया है। यह आधुनिक समय का दर्पण है और इसमें नई और पुरानी पीढ़ी का गैप दिखाई देता है। नए बच्चे पश्चिमी संस्कृति को अंधाधुंध अपना रहे हैं, उन्हें माता-पिता और रिश्तेदारी की कोई परवाह नहीं है। लेखक यह दिखाना चाहता है कि वर्तमान समय करवट ले रहा है, नई पीढ़ी अपनी जड़ों को छोड़ रही है, पुरानी पीढ़ी निस्तेज है, यानी उसमें कोई भी तेज नहीं बचा है और वह एक तरफ खड़ी लाचार सी नज़र आती है। निस्तेज का मतलब यहाँ पर क्या है? डल होना, बिल्कुल डल सी नज़र आती है। यानी कि अगर आज के समय की बात करें तो जो पुराने संस्कार के लोग हैं उनकी या तो हंसी उड़ाई जाती है या उन्हें अकेला छोड़ दिया जाता है। दोनों ही स्थितियाँ अच्छी नहीं कही जा सकती हैं। समाज के लिए दोनों स्थितियाँ अच्छी नहीं हैं कि बड़ों का उपहास बनाया जाए, उनका मजाक बनाया जाए या फिर उन्हें अकेला छोड़ दिया जाए। लेखक बिना कहे नई पीढ़ी को संदेश देना चाहता है। इसमें लेखक कुछ भी कहता नहीं है, बल्कि वह बिना कहे ही नए जो लोग हैं, नए बच्चे हैं, उन्हें संदेश देना चाहता है कि वह अपने पूर्वजों का, पारिवारिक रिश्तों का और परंपराओं का सम्मान करें, बल्कि उन्हें तिलांजलि ना दें। लेकिन यहाँ पर सिर्फ लेखक के जो व्यक्तिगत विचार हैं वही इस कहानी में दर्शाए गए हैं। वह किसी को अपनी सलाह नहीं दे रहा है। दूसरी ओर नई पीढ़ी नई चुनौतियों के अनुसार ढलना भी सीखे, यह लेखक के अपने इसमें विचार बताए गए हैं। अगर बात करें फिर से कहानी की, तो यशोधर पंत जो हैं, इसका एक जो मुख्य पात्र है, वो समाज के जो रिश्तेदारी आदि हैं, यानी जीवन के मूल्य हैं, जिसे हम जीवन मूल्य कहते हैं, उसको मानते हैं और वो रिश्तेदारी की सारी जिम्मेदारियां भी अपनाना चाहते हैं और चाहते हैं कि परिवार में जो भी सुख दुख आए उसमें वह साथ निभाएं, यानी कि वह अपने परिवार से या कुटुंब से बना करके रखना चाहते हैं। लेकिन पत्नी जो है और बच्चे एकल परिवार के सुख में सीमित रहना चाहते हैं और वो रिश्तेदारी को बोझ मानते हैं।
और निजी सुख को वह ज़्यादा महत्व देते हैं। यशोधर पंत पुराने भारतीय संस्कारों और रीति रिवाजों को ज़्यादा महत्व देते हैं, इसलिए जब रामलीला का आयोजन होता है तो वह एक अच्छी भूमिका वहाँ पर निभाते हैं, सक्रिय भूमिका जिसे कहा जाएगा वह निभाते हैं और बच्चे इसमें कोई रुचि नहीं लेते हैं। वे निजी उत्सव के यानी खुद का जो उत्सव है सिल्वर वेडिंग जो है उसका आयोजन करने में ज़्यादा रुचि लेते हैं। उनके माता पिता की जो पच्चीसवीं सालगिरह है उसके आयोजन में रुचि लेते हैं। उनके जीवन का ध्येय है जीवन में उन्नति करना और उसके लिए अपने बॉस को प्रसन्न करना। वे संस्कृति के से कट करके स्वार्थी जीव बन चुके हैं। यह बदलाव लेखक के अनुसार शुभ नहीं कहा जा सकता है। निजी कैरियर बनाना चाहिए, लेकिन उसके लिए अपने संस्कार, समाज और वातावरण से कटना शुभ संकेत नहीं देता है, यानी कि इसे रोका जाना चाहिए। यही इस कहानी का मुख्य संदेश है और सारांश भी इसमें आ जाता है। कहानी की डिटेल्स के लिए मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको इसकी डिटेल कहानी बताऊंगी। तब तक के लिए आप देखते रहिए Mahima Agarwal classes. Thank you for watching.